Hello all of you, जो टॉपिक हम लोग आज रिवाइज करने जा रहे हैं that is financial statement of company. So ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए कि एग्जामिनेशन में से 10 से 12 नंबर का एक क्वेश्चन इंस्टीट्यूट पूछ सकती है, okay, single question. So you know that कि शेड्यूल 3 के हिसाब से हमको फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंपनी का बनाना होता है। तो इस चैप्टर में हम लोग रिवाइज करेंगे शेड्यूल 3 क्या चीज होती है, उसमें जो मेन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसका हमको ध्यान रखना होता है। बेसिक चीज स्टूडेंट को जनरली आइडिया रहती है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीजें रहती है जिसका हमने को ख्याल रखना रहता है, स्पेशली जब शेड्यूल 3 के हिसाब से बनाते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और फिर इस चैप्टर के आखिरी में हम लोग ये भी रिवाइज करेंगे जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो एडजस्टमेंट आपको इंस्टीट्यूट पूछती है वो सारे एडजस्टमेंट इस चैप्टर इस रैपिड जिसमें आपको दिए हुए वहां से हम लोग उसको रिवाइज करेंगे। ओके, सो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जब हम बनाते हैं उसके दो पार्ट होते हैं शेड्यूल 3 के। Part 1 is related to balance sheet and part 2 is related to profit and loss account. जब हम नॉर्मल बैलेंस शीट बनाते थे जैसे प्रोप्राइटरशिप फर्म या पार्टनरशिप फर्म की, तो वहां पे आपने देखी एसेट साइड होता है लायबिलिटी साइड। एसेट साइड में बच्चों यहाँ पे यहाँ पे एसेट होती है, लायबिलिटी साइड में हमारा कैपिटल और लायबिलिटी हमारा होता है। लेकिन जब आप शेड्यूल 3 के हिसाब से बनाते तो वही चीजें बस लिखने का तरीका अलग है। तो हमारी इक्विटी और लायबिलिटी, जो लायबिलिटी साइड को हम हेडिंग देते हैं इक्विटी एंड लायबिलिटी, वहां पर फिर हम लोग का आता है share holders fund. Share holders fund पहले, उसमें फिर share capital, reserve and surplus, फिर नॉन करंट लायबिलिटी में आता है लॉन्ग। एक एक में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है सारे मैं आपको रिवाइज करा दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। फिर नॉन करंट लायबिलिटीज में long term borrowing, deferred tax liability, other current liability, long term provision. उसके बाद आता है करंट लायबिलिटी, उसमें आता है short term borrowing, trade payable, other current liabilities, short term provision, then total. Then asset side वो डिवाइडेड के दो कैटेगरी में, non current asset and current asset. Non current asset में हम लोग आता है property, plant and equipment, intangible, then non current investment, फिर deferred tax asset, and deferred tax asset not so important, वो एस 22 उसको कवर करता है। लेकिन जनरली इंस्टीट्यूट जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ कंपनी इस चैप्टर में हम लोग जब सॉल्व करते हैं डेफर्ड टैक्स का नहीं दिया हुआ होता है। Then long term loans and advances, other non current asset. Current asset में आपके आगे current inventories, sorry current investment, inventories, trade receivable, cash and cash equivalent, short term loans and advances, और फिर आपका अदर करंट एसेट। तो ये हो गया आप लोग यहाँ पे, यहाँ हमारी बैलेंस शीट इस तरीके से बना। आपको स्टूडेंट के दिमाग में कई सारी चीजें आती, हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे अभी कि नोट्स टू अकाउंट जो सारे मेन मेन पॉइंट। लेकिन स्टूडेंट के दिमाग में देखिए जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो उसमें नोट्स टू अकाउंट कौन से बनाना, वैसे हमारा कोई फिक्स नहीं रहते यहाँ पे कि बनाना ही है आपको सारे, वो डिपेंड रहता है किसके ऊपर एडजस्टमेंट। तो छह सात तो इंपॉर्टेंट रहती है, जैसे कि आपका शेयर कैपिटल हो गया, रिजर्व एंड सरप्लस हो गया, फिर यहाँ पे non current long term borrowing important होता है, फिर current liability short term borrowing कई बार देता है, ठीक है, शॉर्ट टर्म प्रोविजन हो गया, फिर पीपी हमेशा अपन एक बनाते ही है। तो डिपेंड्स आपको कभी रॉ मटेरियल फिक्स एसेट दोनों अगर आपको क्वेश्चन में दे रखा उसने, रॉ मटेरियल और सॉरी फिनिश गुड्स अगर दोनों दिया है या डब्ल्यू I P भी दिया है, तो उस केस में फिर आप यहाँ पे इन्वेंट्री का भी आप लोग यहाँ पे नोट्स अकाउंट बना लेते हैं। तो मेन मेन 8-10 तो अपन नोट्स अकाउंट बनाते ही यहाँ पे।
लेकिन कभी ऐसा भी हो सकता है कि सपोज आप कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो बेटा, अब जब आपने एग्जामिनेशन में क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करा, आपको जो जो लगा आपने नोट्स टू अकाउंट बनाया, लेकिन हो सकता है कि आपको सॉल्व करते वक्त आपने नंबर दे दिए दस नोट्स टू अकाउंट, लेकिन सॉल्व करते हुए ये आपको रियलाइज हो कि नहीं यार मैंने दस नोट्स टू अकाउंट तो बनाया, लेकिन वो बीच में कोई रह गया उसका भी नोट्स टू अकाउंट मैंने बनाना चाहिए था, तो आपने उसको कट नहीं करा, जो दस आपने बना ली बना ली उसको ग्यारहवां नंबर दे देना, कुछ नहीं होता, ठीक है, ग्यारहवां नंबर दे। लेकिन कब, जब आपको रियलाइज हुआ, फॉर एग्जाम्पल आपने टेन नोट्स टू अकाउंट बनाए, जब आप क्वेश्चन सॉल्व करें आपने नंबर्स भी दी, बीच में कोई नोट्स अकाउंट तो जो आपको बनाना चाहिए था, जो आपको क्वेश्चन सॉल्व करते हुए रियलाइज हो कि बनाना चाहिए था, अब आपने नंबर्स तो दे दिए एक से लेके दस तक, तो आपने क्या करना, फिर वहां पे एक से लेके दस तक आपने दे दी बेटा, उसके बाद फिर क्या करना आपने कि अलग से उसको इलेवन नंबर दे दो, बाकी पिछले दस को अपने कट करना नहीं, ठीक है, इस तरीके से आप कर सकते हो। अब यहाँ पे <clears throat> profit statement of profit and loss, तो मैं बैलेंस शीट के आइटम के बारे में पहले बात कर लेता हूँ और फिर मैं पी एन एल पे आता हूँ, ठीक है। तो बैलेंस शीट में जैसे जो आपको पहला जो आपका नोट्स अकाउंट होता है शेयर कैपिटल, उसमें आपने ख्याल रखना अगर अदर देन कैश कंसिडरेशन अगर आप कोई भी शेयर इशू करते हो तो उसको अलग से स्पेसिफाई करना होता है एज पर शेड्यूल थ्री, और कॉल्स इन अरियर्स हो तो उसका डेबिट बैलेंस होता है, उसको शेयर कैपिटल में से अपन क्या करते हैं माइनस करते, तो उसको माइनस करके हमको बताना रहेगा। देन उसके बाद फिर आपका अगर कोई भी पिछले, ये वही कह रहा है कि अदर देन कैश कंसिडरेशन आपका कोई, जैसे बोनस शेयर आपने इशू करे तो पिछले पांच साल में ऐसी कोई चीज इशू करे अदर देन कैश कंसिडरेशन तो हमको बताना होता है। इसके बाद रिजर्व एंड सरप्लस, इसमें कुछ नया नहीं, लेकिन हाँ उसमें इंपॉर्टेंट चीज है बेटा कि रिजर्व एंड सरप्लस अगर जैसे आपको लॉस है, सरप्लस जो है आपका, अगर suppose profit and loss account में लॉस बैलेंस आया तो लॉस के डेबिट बैलेंस होता है उसको बैलेंस शीट में एसेट साइड में नहीं बता, रिजर्व एंड सरप्लस में ही बताना, एज नेगेटिव फिगर आप बताओगे, जैसे लॉस है नेगेटिव फिगर बताओ आउटर कॉलम पे। फॉर ऐसा भी हो सकता है या आपने नेगेटिव बना, it may also happen that कि आपने यहाँ पे, यहाँ पे कोई आपका रेवेन्यू रिजर्व दिख रहा है, फिर ये आपका जनरल रिजर्व और ये पीएल का लॉस है, तो ये तो नेगेटिव लिखना है लिखना, उसके अलावा लिखने के बावजूद अगर आउटर कॉलम भी सबका इफेक्ट लेकिन नेगेटिव आ रहा है तो भी चलेगा, इसी तरीके से आपको नेगेटिव शो करना होता है, ओके, इसको आप ख्याल रखेंगे। देन लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में कुछ नई चीज नहीं, नॉर्मल है वो, ठीक है। फिर उसके other current liabilities, short term provision, ठीक है। देन शॉर्ट टर्म बोरोइंग, हाँ इसको आपने ख्याल रखना है। एक आपको ना कभी कभी ऐसा क्वेश्चन देगा current maturity of long term borrowing, what is this current maturity of long term borrowing, ऐसी कोई आपकी बोरोइंग जो लॉन्ग टर्म थी लेकिन जो मैच्योर इस साल जो पोर्शन, फॉर एग्जांपल दस लाख रुपए का लोन ली, जैसे स्क्रीन पे आ दिख रहा है आपको, टेन लाख रुपीज का लोन था, नौ लाख रुपए आपको एक साल के अंदर एक लाख रुपए देना, बचे हुए नौ लाख रुपए बाद भी देना, तो इस साल की ये बैलेंस शीट रेट है, तो मेरे एक लाख रुपए जो एक साल के अंदर मेरे को देना है ना, तो इवन तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग है टोटल, लेकिन जो एक साल का कंपोनेंट जो एक साल के अंदर देना, we call it current maturity of long term borrowing, तो that is a part of, ये आपका किसका शॉर्ट टर्म बोरोइंग का हिस्सा होता है। तो तीन चार साल पहले अमेंडमेंट आया था, पहले एक्चुअल में जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग का जो ये वाला कंपोनेंट होता है अदर करंट लाइबिलिटी में बोलते थे, लेकिन हम इसको बता दें short term borrowing, this current maturity of long term borrowing is a part of short term borrowings, ठीक है। उसके बाद बेटा अदर करंट लायबिलिटी से इसमें कुछ नया नहीं। अब short term provision, provision for tax, PP में भी कुछ नया नहीं, इंटेंजिबल एसेट्स है, ठीक है। अब आपने then loans and advances, long term inventories में ख्याल रखना, इन्वेंट्री आपकी रॉ मटेरियल हो सकती है, डब्ल्यू आई पी हो सकती है, फिनिश गुड्स हो सकती है, ठीक है। ये आपके स्टॉक इन ट्रेड में, देखिए स्टॉक इन ट्रेड और फिनिश गुड्स में फर्क होता है। स्टॉक इन ट्रेड होता है जो आपने खरीद के लेकर आए और उसी का आप ज्यादा कीमत में बेच रहे हो। इनमें फिनिश गुड्स जो होता है जो आप मैन्युफैक्चर करते हो, जो मैन्युफैक्चर हो जाता है उसको हम फिनिश गुड्स कहते हैं। अब यहाँ पर इससे बहुत शोर हुआ है ट्रेड रिसीवेबल का, जो आपका ये जो पैटर्न है, वैसे आप इंस्टीट्यूट के जितने भी क्वेश्चन देखोगे स्टडी मटेरियल में जो दिए उन्होंने, उन्होंने इसी तरीके से दिए बेटा आप लोगों को कि due more than six month less than six month. तो जब आप वहां पे लिखते हो तो आपको स्पेसिफाई करना होता है कि जो अमाउंट ट्रेड जो डेटर्स है वो due more than six month या लेस देन सिक्स, तो उसको अलग अलग बता। सपोज टोटल डेटर्स टेन लाख दिया, more than due due more than six month हो गया तो सपोज एट लाख, तो हमको more than six month eight lakh and other करके टू लाख ऐसे करके बताना होता है। लेकिन ये चीज को अपने ख्याल रखना, नॉट सो इंपॉर्टेंट, लेकिन आपको इंस्टीट्यूट की स्टडी मटेरियल में ऐसा नहीं दिया हुआ, ठीक है। Study material I mean to say theory में दिया हुआ, लेकिन जो क्वेश्चंस जितने भी है उसमें ऐसा बाइफर्केशन नहीं दिया, लेकिन ख्याल रखना आपने। अब एक्चुअली बाइफर्केशन कैसे, इसकी एज के हिसाब से आप बाइफर्केट कर रहे हो ट्रेड रिसीवेबल को, लेस देन सिक्स मंथ, फिर छह महीने से एक साल, एक साल से दो साल, दो साल से तीन साल और मोर देन थ्री मंथ। तो आप कब से आउटस्टैंडिंग है, छह महीने के अंदर, छह महीने से एक साल के बीच में, एक साल से दो साल के बीच में, दो साल से तीन साल के बीच में, ठीक है, और मोर देन थ्री ईयर्स। इस तरीके से आपने बाइफर्केट कर। यहाँ पे भी बच्चों को डाउट नहीं आता, वो ठीक है सर। डाउट कहाँ आता है कि यहाँ पे बच्चे गड़बड़ करते हैं कि ट्रेड रिसीवेबल दो कैटेगरी में बांटा, अनडिस्प्यूटेड, डिस्प्यूटेड। अब अनडिस्प्यूटेड मतलब उसमें कोई डिस्प्यूट हमारा नहीं है, तो एक है आपका कि भाई यहाँ पे जो ये कोई डिस्प्यूट उसमें नहीं, तो गुड है, मतलब उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे देखो undisputed trade receivable consider good, तो गुड और डाउटफुल। अब आप बोलेंगे सर वो जब अनडिस्प्यूटेड डाउटफुल कैसा हो सकता है ना, अनडिस्प्यूटेड मतलब अमाउंट में हमारा कोई डिस्प्यूट नहीं है, कोई डैमेज नहीं था, गुड्स कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वो जो डेटा से फाइनेंशियल पोजीशन में डिस्प्यूट नहीं, वी नो दैट फाइनेंशियल पोजीशन की ठीक नहीं हो सकता है, बैड डेप्ट हो, तो वैसे डिस्प्यूट कोई नहीं है लेकिन उसकी फाइनेंशियल पोजीशन ठीक नहीं है, तो वी नो दैट कि इट मे हैपन कि कुछ हमारा बैड डेप्ट हो जाए। अब डिस्प्यूटेड मतलब डिस्प्यूटेड रिलेटेड टू गुड्स हो सकता है, डैमेज गुड्स हो। अब आप बोलेंगे सर यहाँ पे बच्चों को लगता है कि नहीं सर डिस्प्यूटेड तो डाउटफुल समझ में आता है कि डिस्प्यूटेड है तो डाउटफुल के पैसा हमको शायद डेटर से ना आए, मगर how it can be possible disputed और आप उसको गुड लिख रहे हो यहाँ पे, मतलब उसमें कोई दिक्कत नहीं, पैसा आ जाएगा। कभी कभी ऐसा होता है कि कोई कॉन्ट्रैक्ट हमारा होता है और उस कॉन्ट्रैक्ट में हम लोग लिख देते हैं कि मैं गुड्स तो आपको बेच रहा हूँ, मैं गुड्स तो आपको बेच रहा हूँ, लेकिन जो गुड्स आपको बेच रहा हूँ मगर इसमें कोई डैमेज हुआ तो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं रहेगी, तो डिस्प्यूट है लेकिन तो भी हमको पता है क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में लिखा तो अमाउंट हमको मिल जाएगा। तो बाइफर्केशन इस तरीके से करें, undisputed, disputed, undisputed good, doubtful, same for disputed, good and doubtful, ठीक है, बस इसको ध्यान में रखना आपने, ठीक है। लेकिन इसके मटेरियल में जो क्वेश्चन दिए वो बहुत सिंपल दिए, लेस देन और मोर देन सिक्स मंथ इस तरीके से दिया।
Then cash and cash equivalent, फिर उसके बाद आपका short term loans and advance में कुछ ऐसा खास नहीं। अब ये चीज आपने कहना है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का जो फॉर्मेट है, ठीक है, आपको एग्जामिनेशन में इसी तरीके से आपने लिख के आना चाहिए, ठीक है। अब क्लास में भी सारे क्वेश्चन हम लोगों ने ऐसे ही किए थे। किस तरीके बेटा पार्ट टू डील करता है statement of profit and loss, वो क्या कह रहा है आपसे, तो आपने यहाँ पे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, यहाँ पे कोई ट्रेडिंग अकाउंट ऐसा अलग से नहीं बनता, एक ही हमारा बनता है पीएनएल अकाउंट, उसमें ट्रेडिंग पीएनएल के आइटम हम लोग क्या आते हैं। तो आपसे क्या कह रहा है यहाँ पे, वो आपका रेवेन्यू फ्रॉम आपने यहाँ पे लिखे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, उसके बाद अदर इनकम। अब रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में क्या आता है मैं आपको बताता हूँ। फिर आपने अदर इनकम लिखी, फिर एक्सपेंस में यहाँ पे एक्चुअल में टोटल सात आते हैं। कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, अब एक चीज ख्याल रखना, जो कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है अगर कोई, तो मैन्युफैक्चर एंटिटी अगर कोई रहता है तो उस मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी में क्या होता है बच्चों की, उसका रॉ मटेरियल भी इन्वेंट्री होता है, डब्ल्यू आई पी भी इन्वेंट्री हो सकता है और फिनिश गुड्स भी उसका इन्वेंट्री होता है, ये तीनों उसके इन्वेंट्री हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका, यहाँ पे कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम का मतलब ये होता है, वैसे अपन मैं वहां पे आपको बताता हूँ, रॉ मटेरियल जैसे आप नॉर्मल ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हो तो क्या करते हैं हम, डेबिट साइड में ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं, क्रेडिट साइड में क्लोजिंग स्टॉक लिखते हैं, इसी तरीके से लिखते हैं ना, डेबिट साइड में ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं, क्रेडिट साइड में क्या लिखते हैं बच्चों, क्लोजिंग स्टॉक लिखते हैं। तो इस तरीके से हम लिखते हैं। लेकिन अब क्या होगा कि यहाँ पर ऐसा ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक लिखते हैं, यहाँ पे चेंज इन इन्वेंट्री लिखते हैं। तो अगर आप ये वाला पॉइंट देखें ना, ये वाला चेंज इन इन्वेंट्रीज करके मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, लेकिन इस चेंज इन इन्वेंट्री में रॉ मटेरियल वाला नहीं आता। तो सर आप बोलेंगे फिर ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक रॉ मटेरियल का कहाँ लिखूं, तो ये जो कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम है तो उसमें मैं आपको सिखाता हूँ नोट नंबर 18 में। वहां पर एक्चुअली आप एडजस्टमेंट करते हो रॉ मटेरियल का रिलेटेड बेटा, opening stock of raw material plus purchase of raw material minus closing stock of raw material, ये हम लोग वहां पर उसका एडजस्टमेंट कर लेते हैं कि opening stock of raw material plus purchase of raw material minus closing stock of raw material. ये कहां पर करते हैं हम लोग, ये हम लोग करेंगे नोट नंबर 18 में, मैं आपको बताऊं वहां पर रॉ मटेरियल का उसी में एडजस्ट करते हैं। लेकिन अदर देन रॉ मटेरियल जो हम लोगों का होता है, other than raw material, for example opening stock of WIP, opening stock of finish good, उसका एडजस्टमेंट हम लोग को किस तरीके से करना होता है, उसका एडजस्टमेंट हम लोग यहाँ पे चेंज इन इन्वेंट्री में लगते हैं, opening minus closing. You can see that change in inventory of finish goods, WIP in stock in trade. तो इसका opening minus closing, normal trading account में कैसे, ओपनिंग स्टॉक डेबिट साइड में, क्लोजिंग स्टॉक क्रेडिट साइड में, यहाँ पे ओपनिंग माइनस क्लोजिंग जो अमाउंट आएगा उसको बाहर रखना होता है। लेकिन इसमें चेंज इन इन्वेंट्री में रॉ मटेरियल नहीं आता, रॉ मटेरियल यहाँ पे cost of material consume, the material consume, they are talking about the raw material there, that opening stock and closing stock वो यहाँ पर आपका एडजस्ट होता है, ठीक है। फिर आपका cost of material consume, purchase of stock in trade, then change in inventory of finished good, WIP and stock in and stock in trade, then employee benefit expense, मतलब एम्प्लॉय से रिलेटेड, फिर finance for example salary wages, finance cost like interest, depreciation amortization यहाँ पर आएगा। और इसके अलावा जिनका कोई नहीं है, एक दो तीन चार पांच छह, छह के अलावा जिनका ये कोई भी नहीं आता, छह, ये छह कैटेगरी में जो नहीं आता, जिसका कोई नहीं उसका कौन होता है, अदर एक्सपेंस होता है, ठीक है। तो वो कोई कैटेगरी में अगर फिट नहीं हो रहा तो उसका अदर एक्सपेंस हमको लिखना रहेगा। आपने यहाँ पे टोटल एक्सपेंस किए, revenue minus expense, that's come profit before tax, अगर प्रोविजन फॉर टैक्स है देन प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, इस तरह। अब इसके नोट्स अकाउंट के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे।
ओके, सो यहाँ पे आप देखेंगे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। अब रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन यहाँ पे देखो कितना है, क्या जैसे revenue from sales of product हो सकता है, सर्विसेज हो, लेकिन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, फाइनेंशियल कंपनी होगी कोई, अगर फाइनेंशियल कंपनी उसका नेचर ऑफ बिजनेस ही फाइनेंशियल है तो फिर उसके इंटरेस्ट और अदर इनकम भी उसका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, ठीक है। अदर इनकम फिर आ जाती है, normally interest income, dividend, transfer fees, profit और loss on sale of fixed asset, profit on sale of investment, okay, ये नॉन ऑपरेटिंग इनकम कोई रहता। अब कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, जैसे मैंने आपसे कहा बेटा opening stock of raw material plus purchase of raw material minus closing stock of raw material. अब change in inventory of finish goods, W I P and stock in trade, इसमें क्या रखना है आपको, ओपनिंग स्टॉक इनका माइनस क्लोजिंग स्टॉक, जो भी अमाउंट आएगा वहां पे लिखना रहेगा। ये हो सकता है नेगेटिव है तो नेगेटिव जैसा भी फिगर है वैसा अपने को वहां पे लिखना रहेगा। Employ benefit expense related to employ खर्चे सारे होते हैं, फाइनेंस कॉस्ट में इंटरेस्ट है, बोरोविंग कॉस्ट से रिलेटेड खर्चे होते हैं, और जिसका कोई नहीं इसका कौन है, point number twenty two, that is other expense वहां पर आएंगे। Other expense which do not fit in any other expenses category, जिसका कोई अदर कैटेगरी में नहीं आ रहा तो यहां पर वो आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये कंटिंजेंट लायबिलिटी एंड कमिटमेंट होता है, ये बहुत ही रेयर कुछ होता है लेकिन कभी कभी दे देता है। अब दो अलग अलग चीजें बेटे, कंटिंजेंट लायबिलिटी और एक कमिटमेंट। कंटिंजेंट लायबिलिटी क्या होती है, वो एस ट्वेंटी नाइन इसको कवर करता है, और यहाँ पे shall be classified as claim against the company not acknowledge as debt, मतलब आपने उसका एक्नॉलेज, लीगल क्लेम चल रहा है, आपने उसका डेप्ट मानी नहीं, केस चल रहा है, तो आपकी कंटिंजेंट लायबिलिटी। गारंटी, अगर आपने किसी को कमिट किया, अगर मैंने बैंक से आपको लोन लिया तो मैंने कमिट किया बैंक को, अगर ये पैसा नहीं देंगे तो मैं इसका पैसा दे दूंगा, ठीक है, तो that is guarantee, that is अगर आपने नहीं दिया तो मुझे देना पड़ेगा, दैट इज कंटिंजेंट लायबिलिटी। या other money for which the company is contingent liable, for example warranty, तो आप किसी के लिए लायबल हो, मगर एस ट्वेंटी नाइन के बारे में डिटेल में बात करें, probability is more than fifty percent then we create provision, if it is less than fifty then we call it contingent liability. लेकिन बहरहाल आपने तीन पॉइंट को बेटे याद रखना। Then commitment shall be class, आपके कोई कमिटमेंट होता है ना वो भी अपने को स्पेसिफाई करना था। For example estimate amount of contract remaining to be executed on capital account and not provided for. अब कोई जो आपने एग्जीक्यूट कर रहा है आपने भी फुलफिल नहीं कर रहे हो, तो एग्जीक्यूट आगे आप करने वाले हो उसके बारे में आपको बताना है। Uncalled liability on shares and other investment partly paid, अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट कर रखी हो, ठीक है, अब सपोज सौ रुपए का शेयर तो उस कंपनी ने आपसे एटी रुपीज बुलाया, एटी रुपीज आपसे बुलाया, लेकिन आपने ट्वेंटी रुपीज अभी नहीं दिए, तो जो टेन ट्वेंटी रुपीज जो आपसे वो अभी बुलाएंगे तो अपने को अभी दिए नहीं, अभी देना है, जब वो बुलाएंगे जब अपने को देना रहेगा, तो आपके लिए क्या हो जाएंगे, तो वो आपके अनकॉल्ड लायबिलिटी, उसने अभी तक बुलाया नहीं है, तो आपका कमिटमेंट आपको दो, वो यहाँ लिखेंगे, या उसके अलावा कोई कमिटमेंट है तो अपने को स्पेसिफाई करना होता है। अब देखो इंस्टीट्यूट में इसके डिविजिबल प्रॉफिट क्या है, इसके ऊपर मैं आता हूँ दो मिनट में, लेकिन उसके पहले ना ये आपने बड़े अच्छे से ध्यान से समझना बेटा, एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको कैसे दी, बस आप इतना पढ़ लो इस चैप्टर में, इसी में से एडजस्टमेंट इंस्टीट्यूट पूछेगा, ठीक है। अब जो तीन पॉइंट में जो कह रहा हूँ उसको बड़े ध्यान से सुनो। अभी कभी कभी क्या होता है कि additional information given in question, किस तरीके की इन्फॉर्मेशन बेटा वो आपको क्वेश्चन में देता है, वो एक इन्फॉर्मेशन आपको क्वेश्चन में नहीं देता है कि आपको वो जो उसने एडजस्टमेंट क्वेश्चन में दिया किस तरीके का एडजस्टमेंट उसने दिया, वो आपको एडजस्टमेंट जो उसने आपको दिया वो एडजस्टमेंट इस तरीके से है कि आपको आप एक्चुअली वहां पे कोई अकाउंटिंग एंट्री पास नहीं करना। डबल you know कि ट्रायल बैलेंस के आइटम को एक जगह लिखते हैं और जो आपको एडजस्टमेंट नहीं देता उसको दो जगह लिखते हैं, उसके क्योंकि उसके पहले एंट्री हम लोगों ने पास करी नहीं है। जब उसकी पहले हम लोगों ने एंट्री पास नहीं करते तो उसके इफेक्ट कितने देते हैं, दो। लेकिन कई बार इंस्टीट्यूट ज्यादातर ऐसा होता है, इस चैप्टर मैंने ऑब्जर्व किया कि इंस्टीट्यूट इस तरह की इंफॉर्मेशन हम लोगों को वहां पे एडजस्टमेंट में देता है। That is just additional information के point of view, additional disclosure, more detail information के हिसाब से देता है। For example equity shares were issued for consideration other than cash, इसकी कोई अकाउंटिंग एंट्री पास नहीं करा, जैसे इंफॉर्मेशन आपको देंगे कि कुछ शेयर ऐसे इशू करा गया जो अदर देन कैश कंसिडरेशन था बेटा, तो अपने को उस चीज को क्या करना होता है यहाँ पे, अगर ऐसे कोई शेयर है जो अदर देन कैश कंसिडरेशन है बेटा, तो उसको अपने को क्या करना होता है यहाँ पे, just we have to disclose it कि इतने शेयर हमने other than cash consideration issue करें। नोट्स टू अकाउंट वन जो शेयर कैपिटल का था उसमें, तो provide additional information in the notes to account regarding share capital issued other than cash consideration, वो अपने को बताना रहेगा कि अदर देन कैश कंसिडरेशन इतने शेयर्स इशू कर, दैट्स इट, उसके अलावा और कुछ नहीं लिखना अपने को। देन कभी बोलते हैं trade receivable so and so are due for more than six month, ऐसा बोल देंगे आपको, इसी में से आएगा आपको क्वेश्चन में, ठीक है। तो आपको नोट्स अकाउंट जो भी आपका ट्रेड रिसीवेबल का रहेगा उसमें आपको बताना है कि ड्यू मोर देन सिक्स मंथ से कितना है और उसके अलावा कितना other. The cost of asset given in additional information. अब कभी कभी कहते हैं बैलेंस शीट में तो डब्ल्यू डी वी लिखी, लेकिन कॉस्ट ऑफ ओरिजिनल कॉस्ट आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन में दे देता है। तो ओरिजिनल कॉस्ट जब उसने एडिशनल इन्फॉर्मेशन आप एडिशनल इन्फॉर्मेशन में जब उसने आपको ओरिजिनल कॉस्ट उसने जब आपको दे दिया, तो क्या चीज होता है आपको ओरिजिनल कॉस्ट में से आपको अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन को माइनस करना, मतलब ओरिजिनल कॉस्ट उसने दे दिया आपको कहां पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन। अब उसने ट्रायल बैलेंस में तो आपको बेटा डब्ल्यू डी वी दिया, ट्रायल बैलेंस में क्या दिया उसने आपको डब्ल्यू डी वी, तो हम लोगों को बैलेंस शीट में डब्ल्यू डी वी लिखना है, लेकिन नोट्स अकाउंट में एडिशनल इन्फॉर्मेशन अपन बताते हैं कि भाई ओरिजिनल कॉस्ट कितनी थी और डब्ल्यू डी वी ट्रायल बैलेंस से आपको पता चलती, ओरिजिनल कॉस्ट आपको एडजस्टमेंट में देता है, तो डिफरेंस बराबर एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन आ जाता है। तो अभी तक आज तक उस पर कितना डेप्रिसिएशन चार्ज हो वो आता है। तो आप इस तरीके से होते हैं cost minus accumulated, cost minus accumulated depreciation और वो आ जाता है आपका डब्ल्यू डी वी, ठीक है। अब इसके बाद loan account is inclusive of interest accrued but not due. अब आपको क्वेश्चन में देखिए loan account is inclusive of interest accrued but not due. अब कभी कभी कैसा होता है आपको बोलेंगे लोन था दस लाख का, लेकिन उसमें एक लाख रुपए का interest accrued but not due है, तो interest accrued but not due आपका अदर करंट लायबिलिटी का हिस्सा होता है बेटा, ठीक है। I am not saying current maturity of long term borrowing, I am saying देखिए interest accrued but not due. तो आप क्या करोगे बेटा, उसको वाला जो interest accrued but not due वाला कंपोनेंट अदर करंट लायबिलिटी में बताओगे, और जो रिमेनिंग फॉर एग्जांपल लोन का अमाउंट दस लाख रुपए, उसमें मतलब एक लाख रुपए interest accrued but not due है, तो एक लाख रुपए आप अदर करंट लायबिलिटी में बताओ, और बचे हुए नौ लाख रुपए आपको लॉन्ग टर्म बोरोइंग में उसको एज ए लोन अपने को बताना रहेगा। फिर आपसे कभी कहता हूं balance at bank so and so which is not a schedule bank, तो आपको अगर शेड्यूल बैंक नहीं उसका अलग से बताना होता है कि भाई कैश एंड कैश इक्विवेलेंट जो आप नोट्स अकाउंट बनाते हैं जो एसेट होती है उसमें बेटा शेड्यूल बैंक में कितना पैसा आपका जमा और अदर देन शेड्यूल बैंक कितना वो स्पेसिफाई करना है। तो आपको बोल देता है शेड्यूल बैंक में नहीं है वो आपको बता देता, तो वो जितना नहीं हो आप लिख दो, जित, कितना शेड्यूल बैंक में आपने वो लिख दिया आपने उस तरीके schedule bank other than schedule bank अपने को बताना होता है। अब कुछ एडजस्टमेंट एडिशनल इन्फॉर्मेशन में ऐसे होता है कि जिसके अपने एडजस्टमेंट एंट्री पास करना पड़, होता है, करना पड़ता है, जिसके दो इफेक्ट हमारे होते हैं। तो पहले आपसे यहाँ पे कहता है Transfer rupees so and so to general reserve is propose by the board of director. अब कभी कभी क्वेश्चन में बोलते हैं कि बेटा जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करो, तो obviously profit and loss account के बैलेंस से ट्रांसफर करना होता है। तो आप क्या करते हो, पहला effect profit and loss account का जो बैलेंस होता है रिजर्व एंड सरप्लस, जैसा यहाँ लिखो बस वैसे ही करना है आपको, ठीक है। ये सारा अपन ने क्लास में पढ़े, फिर ईओ बैच हो कि आपकी रेगुलर बैच थी, सारी चीजें अपने वहां पढ़े बेटा कि फर्स्ट इफेक्ट अपने को क्या देना है कि अपन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का जो रिजर्व एंड सरप्लस में बैलेंस होता है उसमें से माइनस करते और जनरल रिजर्व में क्या कर देंगे अपन उसको ऐड कर देंगे। फिर सेकंड इफेक्ट अमाउंट, फिर second point sorry, amount payable of long term borrowing within one year. तो मैंने आपको अगर विद इन वन ईयर हुआ that is current maturity of long term borrowing. तो आपने जो total amount long term borrowing उसमें से जो आपको जो एक साल के अंदर जो पे करना है बेटा उसको हम कहते हैं current maturity of long term borrowing. तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग में से उसमें से क्या कर देंगे आप उसको माइनस कर देंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल दस लाख रुपए का लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, एक लाख रुपए current maturity of long term borrowing, तो दस लाख में से एक हटा देना और आपने क्या कर देना उसको लॉन्ग टर्म बोरोइंग में नौ लाख रुपए बताऊंगा, और जो एक लाख जो एक साल के अंदर पे करा that will show in short term borrowing में उसको लिखते हैं, याद रखना उसको शॉर्ट टर्म बोरोइंग में लिखते हैं, we call it current maturity of long term borrowing, simple. अब प्रीलिमिनरी कभी आपको देंगे preliminary expenses to be write off, written off by adjusting against general reserve, मतलब अगर प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस आपको दे देगा वहां पर ट्रायल बैलेंस में और बैलेंस शीट बनाने का तो उसको बोलेंगे राइट ऑफ करो अगेंस्ट जनरल रिजर्व। तो प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस को अपने जनरल रिजर्व को जो बैलेंस है उससे माइनस करना है, तो आपको कैंसिल हो जाएगा प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस और जनरल रिजर्व में से अपने को क्या करना रहेगा, माइनस करना रहेगा। ओके, उसके बाद फिर आपको देता है कभी क्लोजिंग स्टॉक इन्वेंट्री आपको दे देगा एडजस्टमेंट, तो सिंपल है, closing stock account debit to trading, और ट्रेडिंग अकाउंट यहाँ पे नहीं बनाते तो क्लोजिंग स्टॉक में आप उसको एक लिखते बेटा, क्लोजिंग स्टॉक में आप उसको लिख दोगे। और दूसरा इफेक्ट आपने deduct in change in inventory, change in inventory में आप क्या करोगे, चेंज इन इन्वेंट्री पता है ओपनिंग माइनस क्लोजिंग, वहां पर अपने को इसको माइनस करना रहेगा, उसका दूसरा इफेक्ट। अब ये वाला पॉइंट में ना कई बार बच्चों के डाउट आते हैं, ठीक है। अब देखो miscellaneous receipt represent cash receipt from the sale of PPE. आपने जब क्लास में क्वेश्चंस इतने किए वहां पर पॉइंट आया था आपका कि मिसलेनियस रिसिप्ट। अब क्या होता है कभी कभी मिसलेनियस रिसिप्ट आपको कोई पैसा आया तो पैसा आया तो एक्चुअली फॉर एग्जांपल आपने सेल ऑफ पीपी कर तो उसमें ना एक रेक्टिफाइड एंट्री बेसिकली पास हो रही बेटा, तो सेल ऑफ पीपी आपने करे तो कभी सपोज प्रॉफिट पे कर तो करेक्ट एंट्री होती है bank account debit to PP to PNL account, ये करेक्ट एंट्री होनी चाहिए। तो लेकिन वो मिसलेनियस रिसिप्ट को क्रेडिट करता है, कभी कभी सस्पेंस अकाउंट के नाम से भी उसको दे देता है मिसलेनियस रिसिप्ट के बदले, कभी कभी they use the word suspense account also बेटा। तो यहाँ पर उस केस में क्या कर रहा था अपन से करेक्ट एंट्री थी bank account debit to PNL account debit to sorry bank account debit to आपका करेक्ट एंट्री होती है, करेक्ट एंट्री अब यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा उसको, करेक्ट एंट्री थी bank account debit to PP account to profit and loss account, ये करेक्ट एंट्री होती है जब आप कोई प्रॉफिट पे कोई चीज बेच रहे हो। लेकिन क्या होता है कभी कभी वो कहता है कि उन्होंने एंट्री पास कर दी bank account debit to miscellaneous receipt, कभी कभी मिसलेनियस रिसिप्ट को ना सस्पेंस अकाउंट भी वर्ड यूज कर लेता है, तो एक्चुअल में रेक्टिफाइड एंट्री पास करना होता है। तो आपको बैंक को डेबिट करना था, बैंक को डेबिट करे कोई दिक्कत नहीं, पीपी को क्रिएट करना, पीपी को क्रिएट नहीं करता पीपी को आपको क्रिएट करना पड़ेगा। पीएल को क्रिएट कर रहा था नहीं कर तो करना पड़ेगा बेटे। और आपने मिसलेनियस रिसिप्ट को क्रिएट कर दिया तो उसको डेबिट कर दिया तो वो कैंसिल हो जाता है। ये रेक्टिफाइड एंट्री बेसिकली वो क्वेश्चन में आपसे पूछता है, ठीक है। फिर आपको क्वेश्चन में कहता है कभी make a provision for income tax, तो debit profit and loss account को डेबिट करना, प्रोविजन फॉर टैक्स, आप शॉर्ट टर्म प्रोविजन को क्रिएट करें, PNL account debit to provision. Depreciation to be provide मतलब डेप्रिसिएशन चार्ज करना, तो depreciation account debit to asset account, तो आप एसेट में से माइनस करोगे और डेप्रिसिएशन पीएनएल में से पीएनएल में डेबिट साइड में उसको शो करेंगे, ओके। अब यहाँ पे <clears throat> पीपी रिवैल्यू, अब ये इस टेन का पॉइंट आता है, लेकिन कभी कभी इंस्टीट्यूट आपको इस चैप्टर में पूछता है। तो पीपी रिवैल्यू, तो अपवर्ड रिवैल्यूएशन मतलब उसकी वैल्यू को क्या करना अपने को, इसकी वैल्यू को अपने को बढ़ाना। तो add to the cost of the PP को हम लोग यहाँ पे add to the cost of PP को अपन यहाँ पे उसको बढ़ाएंगे, तो पीपी में आप ऐड करोगे और रिवैल्यूएशन सरप्लस में आप क्या करोगे, उसको क्रिएट करोगे। तो आप एंट्री पास करें PP account debit to revaluation surplus, तो पीपी क्या पीपी की कॉस्ट में ऐड करोगे, रिवैल्यूएशन सरप्लस का रिजर्व एंड सरप्लस में आपका आता है। Outstanding expense, expense account debit outstanding expense, expense will come in PNL account, outstanding expense कहाँ आएगा आपका अदर करंट लायबिलिटी में। इंटरेस्ट अक्रूड ऑन इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे आप लिख लेना अगर रैपिड जैसे आपके सामने ऑन इन्वेस्टमेंट बेटा, तो ये एसेट होती है आपकी, सो एसेट आपकी एसेट साइड में आएगा, that will come under other current asset, और ये आपकी इनकम अदर इनकम में इसका सेकंड इफेक्ट आप देंगे। Then prepaid expense, what is prepaid expense? आपने एडवांस में कोई दी थी, तो आपने जो एडवांस में दी थी आपकी एसेट है, तो deduct from the relevant expense एक इफेक्ट होता है कि रेलेवेंट एक्सपेंस जो आपने ज्यादा, for example prepaid salary, prepaid rent, तो रेंट में से माइनस करेंगे इस साल का खर्चा है नहीं, तो आप रेंट में से माइनस करेंगे। दूसरा इफेक्ट आपका short term loans and advances करके एक आपकी हेडिंग होती है करंट एसेट में, वहां पर क्योंकि आपके एसेट आपने एडवांस में, तो वहां पर ये आपका आ जाएगा। कभी कभी इंस्टीट्यूट बेटा आपको कंटिजेंट लायबिलिटी एंड कमिटमेंट के ऊपर एक चीज देते हैं कि bills receivable of four rupees so and so maturing has been discounted. अभी क्या होता है कि अब फॉर एग्जांपल मैं ड्रॉ और आप ड्रॉ ही, मैंने आप पे बिल ड्रॉ किया, आपने एक्सेप्ट करा, आपने मुझे दिए, मेरे पास आया, मैंने उसको डिस्काउंट करा दिया। अब मेरा तो कोई लेना देना नहीं ना, मैंने आप पे ड्रॉ किया था, आपने एक्सेप्ट किया, आपने मुझे दिया, मैंने उसको डिस्काउंट करा दिया। अब दिक्कत क्या आती है बेटा, जो वो जो बैंक है मैच्योरिटी डेट पे आपके पास आएगा, अगर आपने नहीं दिए तो मुझको उसको देना पड़ेगा, तो ये मेरी कंटिजेंट लायबिलिटी होती है, ठीक है। तो इस तरह का पॉइंट दिया आपको, तो कंटिजेंट लायबिलिटी बताना होता है। और कभी कभी क्वेश्चन में तो company had contract for erection of machinery which is still incomplete, which is still incomplete आपको कहता है कि जो अभी तक आपने कंप्लीट नहीं करे, कोई कमिटमेंट आपने कंप्लीट नहीं करते, तो आपको नोट्स अकाउंट में बताना था कि हमारा कोई कॉन्ट्रैक्ट था इस तरह के रहता है इरेक्शन ऑफ मशीनरी का हमने नहीं करे, तो कोई कमिटमेंट ऑफ फुलफिल नहीं करे, तो वो अपने को बताना होता है। ट्रस्ट मी, जो एडजस्टमेंट सारे एडजस्टमेंट इसी में से आपको आएंगे, ठीक है। अब उसके बाद एक और चीज ख्याल रखना, कभी कभी ना इंस्टीट्यूट डिविजिबल प्रॉफिट पे आपको एक क्वेश्चन दिया रहता है, हमने क्लास में भी सॉल्व करा उसको क्वेश्चन। तो डिविजिबल प्रॉफिट में बेटा वो आपको देते क्या कहता है आपको डिविजिबल प्रॉफिट में, तो वो आपसे कहते हैं कि डिविडेंड डिविजिबल प्रॉफिट होता है क्या, that is dividend is the distribution of divisible profit by the company to its member, अपने मेंबर को जो डिविडेंड वो बांटती है, लेकिन वो डिविजिबल प्रॉफिट कहां से दे सकते हैं, प्रॉफिट, अच्छा profit out of which dividend can be paid, कहां से हम डिविडेंड दे सकते हैं, तो कहते हैं कि dividend can be paid out of the divisible profit which is after providing depreciation for current year and unabsorbed depreciation. ये इसको ख्याल रखना कि जो इस साल का अगर आपने जो अभी आप डिविजिबल प्रॉफिट होता है कि इस साल का आपने डेप्रिसिएशन चार्ज करो, उसके बाद और इसके अलावा आपने कोई अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन अगर आपका होगा तो उसको भी चार्ज करे बाद जो प्रॉफिट होगा दैट इज डिविजिबल प्रॉफिट। लेकिन क्या ये जरूरी है बेटा कि सारा का सारा इस साल के प्रॉफिट में से तो नहीं, अगर पहले आप वही देखो इस साल का आपका प्रॉफिट कितना, अगर पीएनएल का बैलेंस आपके पास सफिशिएंट नहीं है तो यू कैन यूटिलाइज रिजर्व का बैलेंस भी आप यूटिलाइज कर सकते हैं, लेकिन उस केस में dividend declaration payment of dividend rule 2014 आपका हो जाता है और इसको अपने को ख्याल करना होता है। अब इसका भी मैंने बहुत सिंपल तरीके से एक तरीका आपको बताऊं, इसको आपने बस दिमाग में रखना और इसको आपने फॉलो करना। तो आपको क्या होगा, balance in profit and loss account opening balance बेटा फॉर एग्जांपल आप कितने से इनसफिशिएंट, कितने से शॉर्टेज जा रहा है अपने को डिविडेंड देने के लिए पीएल का सरप्लस। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को ओपनिंग बैलेंस है मेरा 10 लाख रुपए, इस साल का मेरा प्रॉफिट हो 5 लाख, तो कितना बैलेंस है मेरा पीएनएल अकाउंट, पीएनएल अकाउंट में मेरा बैलेंस है कितना बेटा 15 लाख रुपए का मेरा बैलेंस है पीएनएल अकाउंट में, ठीक है। मैं प्रेफरेंस डिविडेंड देना चाह रहा हूँ 8 लाख और इक्विटी डिविडेंड देना चाह रहा हूँ 8 लाख, तो मेरे को तो डेफिसिट जा रहा है ना, मेरे पास है प्रॉफिट 15 का, डिविडेंड देना चाहता हूँ 16, तो डेफिसिट कहाँ से मैं इसको फुलफिल करूँ? तो आप उस केस में बेटा रिजर्व को यूटिलाइज कर सकते हो। तो पहले आप पीएनएल के बैलेंस को यूटिलाइज करना, फिर आप रिजर्व को आप यूटिलाइज कर सकते हो। तो उसमें लेकिन ये तीन कंडीशन है, तीनों कंडीशन आपकी फुलफिल होनी चाहिए। पहली कंडीशन आपसे कहता है वो कि आप रिजर्व को यूटिलाइज करते हो, लेकिन पहली कंडीशन कहते हैं कि जो रेट ऑफ डिविडेंड आप ऑफर कर रहे हो इक्विटी शेयर होल्डर को, that should be lower of the average of the last 3 years. तो कहता है कि rate of dividend should be lower than average rate of dividend during the last 3 year. तो पिछले 3 साल का आप डिविडेंड का रेट ऑफ डिविडेंड लो जो इक्विटी शेयर होल्डर को दी, उसका एवरेज लो, डिवाइड बाय 3 करो, जो भी आता है उससे कम ही साल आपने ऑफर करना चाहिए, ठीक है। पहली कंडीशन है। दूसरी कहता है कि उसने मैक्सिमम ने एक लिमिट बता दिया आप कितना विड्रॉल कर सकते हो रिजर्व से, ठीक है। तो maximum allow limit for withdrawal from general reserve, withdrawal from general reserve कितना, that is 10% of equity share capital plus preference share capital plus general. आप इक्विटी शेयर कैपिटल को, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को और जनरल रिजर्व तीनों का ऐड करो बेटा, इसका 10% लो, मैक्सिमम उतना ही विड्रॉल कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल ये आता है, सपोज एग्जाम्पल 2 लाख आता है, मतलब कोई दिक्कत की बात नहीं, 2 लाख मैक्सिमम विड्रॉल कर सकते हैं, मुझे तो 1 लाख की ही जरूरत है। पहले आपने कैलकुलेट करना डेफिसिट कितने से जा रहा है बेटा, जितने से डेफिसिट जा रहा है, ठीक है, जितने से डेफिसिट जा रहा है उतने से आपको करना रहेगा, जितने से डेफिसिट आप जाए उतना ही मेरे को विड्रॉ करना है। तो अगर सपोज ये 2 लाख आ रहा है तो मतलब कोई दिक्कत की बात नहीं, 2 लाख इस कंडीशन के हिसाब से मैक्सिमम विड्रॉ कर सकते हैं, मेरे को 1 लाख ही विड्रॉ करना। तो आपको ये देखना होता है, कंपेयर करना होता है कि कितना अपन करना चाहते हैं और मैक्सिमम कितना कर सकते हैं। और वो बोलता है कि जब आप विड्रॉल कर लेते हो, जब विड्रॉल कर सकते हो उसके बाद जनरल रिजर्व में जो आपका बैलेंस है, balance in general reserve after withdrawal should not fall below 15% of its paid up capital. तो आपका जो पेड अप कैपिटल है दैट इज इक्विटी. देखो सेकंड वाली कंडीशन में ना बेटा ये जनरल रिजर्व भी आ गया, तो equity plus preference plus general reserve तीन है। थर्ड वाली कंडीशन में आपका इक्विटी और सिर्फ प्रेफरेंस, तो equity share capital preference share capital का जो 15% होगा उससे बिलो आपका बैलेंस होना नहीं चाहिए। तो जो भी जनरल रिजर्व का बैलेंस विड्रॉल के बाद होगा that should not be lower than That should not be lower than 15% of paid up capital, that is equity plus preference. तो ये तीनों कंडीशन अपने को ध्यान रखना होता है। देखो अब आप चाहे बेटा रेगुलर बैच के स्टूडेंट हो, ये मेरे ईओ बैच के, तो अब आपको करना क्या था, ये मैंने आपको बताया, ये आपने 27 28 मिनट्स में हमने सारे सारे कंसेप्ट मैंने यहाँ पे कवर करा। एक, एक और चीज है यहाँ पे कि एक और एडजस्टमेंट आपको क्वेश्चन डिविडेंड डिक्लेयर का इतना ख्याल रखना, इसका एस फोर का इसका यहाँ पे कनेक्शन कि डिविडेंड जिस साल डिक्लेयर करे उसी साल अकाउंट करा जाता है। अगर इंस्टीट्यूट की फेवरेट डेट है 2 अप्रैल 4 अप्रैल, पता नहीं क्यों ऐसी देती हो, तो सारे क्वेश्चन में 2 अप्रैल 2 अप्रैल डेट दे रखी है, लेकिन उसका अकाउंट नहीं करना आपने, वो बैलेंस शीट डेट के बाद डिक्लेयर करा तो अकाउंट जिस साल डिक्लेयर करेंगे उसी साल उसका अकाउंट करते हैं। तो हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट 31 मार्च का 2 अप्रैल को डिक्लेयर करा तो अगले साल के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में रिकॉर्ड, अगले साल के बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड होगा, 31 मार्च को रिकॉर्ड होने वाला नहीं है बेटा। तो आप उसको क्या करोगे, नोट्स टू अकाउंट में बस बता दीजिए कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी अप्रूव नहीं हुआ, अप्रूवल डेट आने की है, तो आप नोट्स टू अकाउंट में बता दें कि हमने डिक्लेयर करे, लेकिन अकाउंट किस साल होता है, जिस साल उसको रिकग्नाइज किस साल करते, जिस साल आपने उसको डिक्लेयर करा, इसको ख्याल रखना आप, ये कई बार आता है। अब मैंने सारे एडजस्टमेंट सारी चीजें आपसे बात की बेटा। अब हो सकता है कि आप मेरे रेगुलर बैच के स्टूडेंट हो या हो सकता है आप मेरे ईओ बैच के, तो ये रैपिड जिस ये देखो क्वेश्चन से कंफ्यूज मत होना, ये ईओ बैच में अलग सीरीज है और रेगुलर बैच में अलग सीरीज है, ठीक है। ये वाले क्वेश्चंस की तो आप जो भी बैच के स्टूडेंट हो बेटा आपकी बैच में बताया हूँ, ठीक है। रेगुलर वालों का अलग से मैंने Telegram के चैनल में बताया था आपके एल एम एम क्वेश्चन, ठीक है। तो रैपिड जिस, अब आपको तरीका यही होना कि रैपिड जिस आपने पढ़े बेटा पूरी, जो आपने कितने पेजेस उसका फट से रीड करे, मेरे साथ साथ आपके आधे घंटे में रिवाइज हो गए, और जो आपको क्वेश्चंस मैंने बताया एल एम एम वाले बस वही आपको पढ़ना है। जो भी आपकी बैच में एल एम एम पता, सबकी सीरीज अलग थी, आपकी बैच में जो भी एल एम एम मैंने बताया वो एल एम एम पढ़ना, दैट्स इट, ट्रस्ट मी, आप आराम से सारी चीजें कर लोगे, ठीक है। अब हमने सारे कंसेप्ट यहाँ पे पढ़े, अब एल एम एम वाले क्वेश्चंस आपने इसके करना, ठीक है। इसके बाद एक कंसोलिडेशन चैप्टर बेटा, एक ब्रांच, वो फुल चैप्टर मेरे को यहाँ पे रिवाइज कराना है, और आधे एस हो गए, आधे एस भी रिमेनिंग जल्दी हो जाएंगे, डोंट वरी, उसके बारे में कुछ प्लान करके रखो, एक दो दिन में, दो चार दिन में वो I will give it all the accounting, don't have to worry, ठीक है। तो इस तरीके से आपको रिवाइज करना रहेगा, डोंट गेट, आप पैनिक नहीं करना, भी बहुत इंपॉर्टेंट बेटा, आखिरी आखिरी का वक्त चल रहा है, और उसका बहुत ध्यान से बेटा एल एम एम आपने यहाँ पे पढ़े, एल एम एम करा, दैट्स इट, कूल माइंड से डिसिप्लिन से पढ़ो, सारी चीज हो जाएगी, ओके। नाउ ये हमने financial statement of company chapter के सारे पॉइंट जस्ट 30 मिनट्स इसको रिवाइज कर लिया, okay. Take care all of you, bye bye.